दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम NewsManthan के साथ मैं उर्मिलेश। भारत के निर्वाचन आयोग में नियुक्तियों को लेकर, यानी जो आयुक्त हैं और चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं, इन सबकी नियुक्तियों के लिए भारत सरकार ने मौजूदा जो सत्ताधारी संरचना है उसने एक नया कानून लाने का फैसला किया है और शुरुआत राज्यसभा से हो गई है। वहां पर विधेयक पारित हो चुका है। ये संभवतः 12 दिसंबर मंगलवार को पारित हुआ। लोकसभा में अब जाएगा। लोकसभा में इसका मंजूर होना अवश्यंभावी है क्योंकि प्रचंड बहुमत है सरकार का, तो वो भी हो जाएगा। इस तरह से ये कानून बन जाएगा भारत का। और कानून क्या होगा कि अब जिसको सरकार चाहेगी वही भारत में निर्वाचन आयुक्त बनेगा, वही मुख्य निर्वाचन आयुक्त बन जाएगा। कैसे? क्योंकि ये जो कमेटी प्रपोज की गई है नियुक्ति की प्रक्रिया को संचालित या निर्देशित करने के लिए, उस कमेटी में कौन-कौन रहेंगे? प्रेसिडेंट के यहां से नोटिफिकेशन होता है according to article 324 of Indian constitution. जो भारत के निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति की अधिघोषणा होती है वो भारत के राष्ट्रपति की तरफ से होती है, लेकिन जो नियुक्ति की जो प्रक्रिया शुरू होती है वो दरअसल अब इस तरह से शुरू करने का एक तरह से प्रस्ताव जो है वो विधायी शक्ल ले रहा है, कानूनी शक्ल ले रहा है। राज्यसभा पारित कर चुका है, कर चुकी है और अब लोकसभा में पारित होगा, इसके बाद कानून बन जाएगा जैसे ही राष्ट्रपति मंजूरी देंगी। अब इसमें क्या होगा कि प्रधानमंत्री जी और प्रधानमंत्री जी द्वारा मनोनीत एक मंत्री जी, ये दो लोग रहेंगे कमेटी में, और एक तीसरे सज्जन रहेंगे लीडर ऑफ अपोजिशन, विपक्ष के नेता। अब जाहिर है कि इसमें तीन लोग होंगे और नियुक्ति की मान लीजिए बात आएगी और किसी एक नाम पर सहमति बनती है, असहमति बनती है, तो फैसला मेजॉरिटी से होगा, और मेजॉरिटी से फैसला होगा तो सरकार के दो नुमाइंदे होंगे, प्रधानमंत्री और प्रधानमंत्री द्वारा नामित एक कैबिनेट मंत्री। तो ऐसे में या तो सीधे-सीधे एक सरकारी कमेटी हो जाएगी निर्वाचन आयोग, जिसमें कि सरकार ने जिसको चाहा उसको निर्वाचन आयोग में रख दिया। किसी ने मजाक में कहा भी, मैं नाम नहीं लूंगा, लेकिन उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के किसी बहुत ही ज़्यादा बोलने वाले और कुछ भी बोल देने वाले एक प्रवक्ता का नाम ले लिया एक किसी विपक्षी नेता ने, और कहा कि तब तो वो भी निर्वाचन आयोग बन जाएंगे। इस तरह की बात सामने आई। दोस्तों, ये बहुत गंभीर विषय है, क्योंकि अगर किसी देश के निर्वाचन आयोग में न्यूट्रल लोग नहीं रहेंगे, पक्षधर लोग रहेंगे, सरकार ही अपनी इच्छानुसार तय करेगी कि उसका चुनाव कैसे हो, तो मैं समझता हूँ कि ये तो बहुत ही विडंबनापूर्ण स्थिति है। वो फिर कैसे निष्पक्ष रह पाएगी कमेटी, जो निर्वाचन आयोग की कमेटी होगी? एक आयोग कैसे निष्पक्ष और पारदर्शी ढंग से काम कर पाएगा अगर उसके आयुक्तों की नियुक्तियाँ ही सरकारी कमेटी द्वारा हो रही हो? तीन लोगों की कमेटी में अगर दो लोग सरकारी हैं तो ज़ाहिर है कोई गुंजाइश ही नहीं है कि सरकार, खासकर ऐसे समय जब सरकार विपक्ष को बिल्कुल मटियामेट करने पर आमादा हो, असहमत की आवाज़ को शत्रुता के साथ देखती हो, अगर कोई आलोचना करता है तो उसको देशद्रोही बनाने की कोशिश करती हो, ऐसी स्थिति में क्या ये कल्पना की जा सकती है कि भारत की सरकार में जो लोग बैठे हुए हैं वो ऐसा कोई आयुक्त तय कर लेंगे जो न्यूट्रल हो, जो ऑब्जेक्टिव हो, जो निष्पक्ष हो, जो सत्ता के ऊपर भी लगाम लगा सकता है, जो सत्ता को भी एक तरह से सत्ताधारी दल को भी जो डांट फटकार सकता है, उनके खिलाफ चुनाव में धांधली के अगर मौके आते हैं तो उन पर कार्रवाई करने की धमकी दे सकता है या नोटिस थमा सकता है या कार्रवाई कर सकता है। दोस्तों, ये संभव नज़र नहीं आ रहा है। और इसीलिए मेरा ये मानना है कि जो, और मेरे, मेरा नहीं केवल, भारत में सिविल सोसाइटी, नागरिक मंचों के बहुत सारे लोग, मानवाधिकार संगठनों के, सिविल लिबर्टीज से जुड़े हुए लोग, जर्नलिस्ट भी, जर्नलिस्टों का एक सेक्शन भी जो वाकई जर्नलिज्म कर रहा है, क्योंकि जर्नलिस्ट के नाम पर और मेन स्ट्रीम जो जर्नलिज्म है भारत में उसके नाम पर इन दिनों जो कुछ हो रहा है वो जर्नलिज्म के अलावा सब कुछ है, लेकिन जर्नलिज्म नहीं है। वहाँ मृदंग बज रहा है, वहाँ ढोलक बज रहा है, वहाँ तालियाँ पिट रही हैं, वहाँ जो भी सरकार काम करती है उसी का केवल अभिनंदन चल रहा है। तो लेकिन जो एक छोटा सेक्शन पत्रकारों का है, संपादकों का है, वेबसाइटों के ज़रिए काम करने वाले लोग या छोटे अखबारों के ज़रिए काम करने वाले लोग, कई तो अंग्रेजी के भी कुछ बड़े अखबारों ने भी एडिटोरियल लिखने की कोशिश की, टिप्पणियां भी लिखने की कोशिश की, और उसमें भी उन्होंने अपनी बात कही है कि ऑब्जेक्टिव होना चाहिए, इम्पार्शियल और एक तरह से न्यूट्रल एम्पायर होना चाहिए election commission को। दोस्तों, ये इसलिए भी ये एक महत्वपूर्ण कॉन्टेक्स्ट है क्योंकि कुछ महीने पहले जब नियुक्तियों के मामले में एक याचिका पर सुनवाई हो रही थी भारत के सर्वोच्च न्यायालय में, उस समय कॉन्स्टिट्यूशन बेंच की तरफ से एक फैसला आया था और वो ये था कि जब तक नया कानून नहीं बन जाता निर्वाचन आयोग में नियुक्तियों को लेकर, तब तक अगर सरकार को किसी स्तर पर भी किसी भी व्यक्ति की नियुक्ति करने की बात चल रही हो तो उसमें तीन लोगों की कमेटी नियुक्ति की प्रक्रिया को संचालित करेगी, यानी नामों को तय करेगी। और वो क्या-क्या प्रपोज किया था, प्रपोज नहीं बल्कि फैसला किया था आई मीन कोर्ट ने, उसमें कहा था कि भारत के प्रधानमंत्री कमेटी में होंगे, लीडर ऑफ अपोजिशन होंगे और साथ में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होंगे। अब इन तीन लोगों की कमेटी का एक फायदा ये था कि एक तरफ सरकार के प्रतिनिधि, दूसरी तरफ विपक्ष के प्रतिनिधि और तीसरी तरफ निरो जो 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 न्यूट्रल अंपायर की तरह, या यूँ कहा जाए कि एक निष्पक्ष व्यक्ति, एक ऐसे व्यक्ति जो न्यायिक ही केवल नहीं है बल्कि पूरी तरह सत्ता और विपक्ष के बीच में निष्पक्ष भी हैं और वो मुख्य न्यायाधीश हैं, तो वो रहेंगे। ये फैसला हुआ था। लेकिन इस फैसले की भावना को नजरअंदाज करते हुए और मौजूदा सरकार ने जो कानून लाया राज्यसभा में, जो विधेयक लाया, उसमें ये बिल्कुल गैर हाजिर है, उसमें ये शामिल ही नहीं किया गया है। उसमें कमेटी की बात की गई है और तीन कमेटी, और जो कमेटी है उसमें तीन लोग हैं और दो सरकार के हैं। तो इसको लेकर सिविल सोसाइटी में तो बातें आई, मैंने कहा भी, मैंने ये भी बात को बताया कि कुछ अखबारों में भी टिप्पणियाँ आई हैं। लेकिन दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के एक बहुत ही मशहूर जर्नलिस्ट, मशहूर न्यायाधीश रहे हैं और जो अब रिटायर्ड हैं, जस्टिस रोहिंटन एफ नरीमन। तो जस्टिस रोहिंटन एफ नरीमन जो रिटायर्ड हैं, अवकाश प्राप्त हो चुके हैं, उन्होंने मुंबई में एक बहुत महत्वपूर्ण समारोह था, बांसुरी सेठ मेमोरियल लेक्चर, ये दक्षिण मुंबई में आयोजित था। आ, उन्होंने शुक्रवार को यानी पंद्रह तारीख को नरीमन साहब ने अपने संबोधन में ये सवाल उठा दिया और उन्होंने कहा कि अगर इस तरह का कानून बनता है कि निर्वाचन आयोग में आयुक्तों और मुख्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्तियों की स्क्रूटनी या निर्देशन या संचालन या रेगुलेशन की जो प्रक्रिया है, उसको अगर प्रधानमंत्री, विपक्ष के नेता और प्रधानमंत्री द्वारा नामित एक सरकार के मंत्री अगर यही लोग तय करते हैं, ये कानून अगर पारित हो जाता है पूरी तरह, तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया को चाहिए कि इस कानून को वह रोक दे, इसको वो एक तरह से असंवैधानिक करार दे। ये उनका सजेशन है। और माननीय न्यायाधीश जो आज हैं बेंच पर, ज़ाहिर है एक पूर्व न्यायाधीश उनको सजेशन देने का मैं समझता हूँ कि अधिकृत है। कोई भी ये ये सजेशन दे सकता है, कोई आम नागरिक भी दे सकता है, लेकिन आम नागरिक के सजेशन में कोई शक्ति नहीं होगी, कोई वैचारिक शक्ति नहीं होगी, यूँ कहा जाए। कोई ऐसा उसके पास अथॉरिटी नहीं है, लेकिन एक जस्टिस जो वर्षों लगातार न्याय, न्यायपालिका में रहे हों और जो भारत के सर्वोच्च न्यायालय से रिटायर हुए हों, अगर वो ये बात कह रहे हैं तो मैं समझता हूँ कि बहुत महत्वपूर्ण बात। और ये सरकार के लिए मैं समझता हूँ कि एक एक सलाह भी है कि उसे राज्यसभा में भले ही उसने पारित कर दिया हो ये विधेयक, लेकिन उसको कानून बनाने की जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, उसे लोकसभा में इसे नहीं रखना चाहिए। ये अगर मैं समझ पा रहा हूँ, उन्होंने ये बात कही नहीं है, लेकिन इसका अगर सरकार इसको समझे और सरकार इसको एक पॉजिटिव वे में आलोचना इसके रूप में ग्रहण करे, तो उसे चाहिए कि लोकसभा में पेश ना करे बिल, और पुनः वो अपने बिल पर विचार करे और उसका कैसे वह फिर से पाठ बदले, उसका टेक्स्ट बदले, नए प्रावधान शामिल किए जाएँ। और उसमें सबसे बेहतर यही है जो माननीय मुख्य निर्वाचन मुख्य न्यायालय ने कहा था, I mean supreme court of India ने कहा था कि प्रधानमंत्री हों कमेटी में, विपक्ष के नेता हों और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हों, तो सरकार चाहे तो उसी फार्मूले को फिर से अडॉप्ट कर सकती है। दोस्तों, ये जस्टिस नरीमन की जो बात है वो इसलिए भी और ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि नरीमन साहब लगातार इस तरह के संवैधानिक प्रश्नों पर बात करते रहे हैं, रिटायर होने के बाद भी, और जब वो बेंच पर थे, जब वो जब वो जज थे, तब भी उन्होंने अनेक संवैधानिक प्रश्नों पर बहुत साफ-साफ अनेक लैंडमार्क जजमेंट किए हैं। इसलिए उनकी बात को गंभीरतापूर्वक लिया जाना चाहिए और मैं समझता हूं कि देश में इस समय संवैधानिक मूल्यों को लेकर जो एक समस्या पैदा हो रही हो हो रही है, जो खतरे नजर आ रहे हैं, उसमें जस्टिस नरीमन की ये बात बहुत महत्वपूर्ण है। उन्होंने बातें तो कश्मीर पर भी कही हैं, लेकिन हम कश्मीर की उनकी बात को जो इस लेक्चर में ही उन्होंने कही है उसको आज उस पर नहीं चर्चा कर रहे हैं। हम election commission के बारे में जो उन्होंने बात कही है वो बहुत काबिले गौर है। इसलिए मैं समझता हूं कि मौजूदा निज़ाम को, मौजूदा सरकार को इस पर ज़रूर विचार करना चाहिए, क्योंकि नरीमन साहब जैसे अगर व्यक्ति कह रहे हैं कि उस कानून में गड़बड़ी है, सुप्रीम कोर्ट को उसे रोक देना चाहिए, तो ये एक गंभीर प्रश्न है। तो दोस्तों आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।